Hello friends, Gavran Tadka recipes में मैं वर्षा येवले आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज हम बनाने वाले हैं बिहारी चिकन करी। आप देख सकते हो कितनी मस्त बनी है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और बनाने में बहुत ज़्यादा ईजी है। चलिए फ्रेंड, फिर हम इस चिकन करी की रेसिपी देखते हैं। तो चलिए फिर चिकन करी बनाना शुरू करते हैं। गैस के ऊपर मैंने बहुत जाड़ी वाली एक कढ़ाई रखी है। कढ़ाई में हम सबसे पहले ऑयल डालेंगे। नॉर्मली बिहारी चिकन करी जब बनती है उसमें सरसों का तेल ही डाला जाता है, तो ये चिकन करी हम सरसों के तेल में तैयार करेंगे। तो कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल डाल दिया है। तो तेल यहाँ पे हम गरम करके लेंगे। जब तक तेल में से धुआं नहीं निकलता तब तक हमें यहाँ पे ये तेल गरम करना है। तो यहाँ पे हमारा तेल गरम हो चुका है। तो अब इसमें हम डालेंगे चिकन। यहाँ पे मैंने पौन किलो चिकन लिया है। चिकन को सबसे पहले हम ऑयल में फ्राई करेंगे। जब भी बिहारी चिकन बनाते हैं तो यही तरीके से बिहारी चिकन बनाया जाता है। चिकन के ऊपर हम हल्दी और नमक डाल के चिकन को हमें पाँच छः मिनट अच्छे से तेल में फ्राई करके ले लेना है। तो इसी से जो बिहारी चिकन का टेस्ट होता है ना, बहुत अच्छा आता है। तो उनका यही तरीका रहता है चिकन बनाने का, पहले वो ऑयल में चिकन फ्राई करके लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने पाँच मिनट चिकन को फ्राई कर लिया है। अब चिकन फ्राई किया हुआ हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सब चिकन निकाल लिया है, आप देख सकते हो। अब जो कढ़ाई में बचा हुआ ऑयल है ना, उसी में हम ये करी बना लेंगे। तो ऑयल में सबसे पहले हम डालेंगे खड़े मसाले। तो यहाँ पे मैंने खड़े मसालों में लिया है दो तेज पत्ते, काली मिर्च, लौंग, हरी इलायची, दालचीनी। आपके पास जो जो खड़े मसाले हैं वो सब डाल दीजिएगा। यहाँ पे मैंने ये खड़े मसाले डाल दिए हैं। खड़े मसाले हल्के फ्राई होने के बाद इसमें हम डालेंगे प्याज। यहाँ पे मैंने पाँच छः प्याज लिए हैं और लंबे लंबे स्लाइस में यहाँ पे ये प्याज कट कर लिए हैं। आपको करी कितनी बनानी है उसके हिसाब से भी आप यहाँ पे प्याज का इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डाले जाते, तो प्याज जो डाला है ना हमने, उसी से हमारे जो करी बनने वाली है ना उसमें थिकनेस वगैरह सब आती है। तो प्याज आपको कितनी कड़ी बनानी है उसके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो अगर आपको इससे भी ज़्यादा बनानी है चिकन की तो इसमें प्याज बढ़ा दीजिएगा। तो जब तक प्याज अच्छे से ब्राउन नहीं हो जाता तब तक यहाँ पे प्याज को हमें फ्राई करके लेना है। आप देख सकते हो यहाँ पे ये प्याज हमारा फ्राई हो चुका है। तो अब इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन की पेस्ट। यहाँ पे मैंने दरदरी अदरक लहसुन की पेस्ट मिक्सी में घुमा कर ले ली है और यहाँ पे मैंने ये दो चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट डाली है। अब प्याज के साथ हल्की अदरक लहसुन की पेस्ट भी हम फ्राई करके ले लेते हैं।
यहाँ पे ना हम जो आखा लहसुन रहता है ना उसके चार पीस यहाँ पे डाल देंगे। और जो बिहारी चिकन करी होती है ना उसमें इसी तरह का आखा लहसुन डाला जाता है, तो इससे ना बहुत मस्त टेस्ट आती है। और लहसुन भी ना जब सब्जी के साथ पकता है ना उसमें भी खाने में बहुत मस्त टेस्ट आती है। सब जैसे हम चिकन रोटी को लगा के खाते हैं बिल्कुल उसी तरह से लहसुन खाएंगे ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे ना मैंने लहसुन भी अदरक लहसुन और प्याज के साथ भून लिया है एक दो मिनट। अब इसमें हम डालेंगे पाउडर मसाले। थोड़ी हल्दी पाउडर डाली है, पहले हमने चिकन में हल्दी पाउडर डाल दी थी, फिर मैंने तीन चम्मच धना जीरा पाउडर डाली है। साथ में हम इसमें डालेंगे रेड चिली पाउडर। आपको तीखा कितना बनाना है उसके हिसाब से रेड चिली पाउडर का इस्तेमाल कीजिए। और थोड़ा नमक डाला है क्योंकि नमक हमने चिकन भूनते समय भी डाला था, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा ही नमक डाला है। तो ये सब पाउडर मसाले अच्छे से एक बार हम चला लेते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से ये पाउडर मसाले फ्राई कर लिए हैं। तो अब इसमें ना हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डालते हुए ये सब मसाले हम पका कर ले लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा कप पानी डाला है। पानी डालते हुए हमें मसाले को बस आधा एक मिनट पका कर ले लेना है। पानी नहीं डालते हैं तो मसाले जल्दी से नीचे लग जाते हैं और पानी के साथ अच्छे से मसाले भी पक जाएंगे और जो हमारा प्याज भी है वो भी पक जाएगा और अच्छे से हमारे यहाँ पे ये घेर भी तैयार हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा एक मिनट मसाले पका लिए, आप देख सकते हो किस तरह से पक चुके हैं। अब जो हमने चिकन फ्राई कर लिया था वो चिकन इसमें डाल लेते हैं और मसालों के साथ अच्छे से एक दो मिनट चिकन को चला लेंगे। तो जब तक यहाँ पे चिकन को मैं चला रही हूँ तब तक दूसरे गैस के ऊपर मैंने पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। आप चाहो तो हल्का गुनगुना पानी डाल सकते हो या अच्छे से गर्म किया हुआ पानी डालें, क्योंकि उससे ना चिकन में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे मैंने गर्म पानी कर लिया है। अब चिकन में हम पानी डाल देते हैं। आपको कितना चिकन बनाना है उसके हिसाब से आप यहाँ पे पानी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने चिकन में पानी डाल दिया है। एक बार अच्छी तरह से चिकन को हम पानी के साथ मिक्स कर लेते हैं और चिकन को मिक्स करने के बाद ना हम इसके ऊपर ढक देंगे और ढकने के बाद गैस को मीडियम रखेंगे और मीडियम गैस के ऊपर अच्छे से इसको पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ देते हैं। अब पानी आपको चिकन किस तरह से चाहिए, बहुत गाढ़ा चाहिए या पतला चाहिए, मीडियम चाहिए, उसके हिसाब से पानी ऐड कर सकते हो या कितने लोग अपना चिकन खाने वाले हैं उसके हिसाब से आप पानी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो आप देख सकते हो हल्का चिकन उबलना शुरू हो चुका है। तो अब मैंने इसके ऊपर ढक्कन रख दिया है। तो पूरा मैंने पंद्रह बीस मिनट ये चिकन ढक के पका लिया था। तो आप देख सकते हो पंद्रह मिनट के बाद ये ढक्कन मैं हटा लेती हूँ और मीडियम गैस के ऊपर ही रखा था मैंने यहाँ पे। तो पंद्रह मिनट के बाद मैंने चिकन के ऊपर का ढक्कन हटा दिया है। अब गैस को हम पूरी तरह से कम करेंगे और और चार पाँच मिनट हम कम गैस के ऊपर यहाँ पे ये चिकन रख देंगे। तो आप देख सकते हो अच्छे से यहाँ पे ये चिकन हमारा पक चुका है, बहुत ही बढ़िया। देखिए, क्योंकि पहले से ही फ्राई किया था और पंद्रह बीस मिनट में फ्राई किया हुआ चिकन पक जाता है। तो यहाँ पे मैंने अब चिकन में एक चम्मच गरम मसाला डाल दिया है और गरम मसाला डालने के बाद एक बार चिकन को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब पूरी तरह से गैस कम कर दिया है और पाँच मिनट गरम मसाला डालने के बाद यहाँ पे हम ये चिकन गैस के ऊपर रख देंगे। तो यहाँ पे पाँच मिनट के बाद देखेंगे आप किस तरह का हमारा चिकन बन चुका है। कलर भी कितना प्यारा आया है। और ऊपर से अब हम हरा धनिया पत्ती डालते हैं और धनिया पत्ती अच्छे से मिक्स कर लेते चिकन के साथ। और यहाँ पे ये हमारा बिहारी गर्मा गर्म चिकन करी खाने के लिए तैयार है। मैंने तो सा साइड में इसके साथ खाने के लिए सफ़ेद चावल कुकर में लगा लिया है। गर्मा गर्म ये चिकन चावल के साथ खाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर टेक्सचर आया है, बिल्कुल होटल में मिलता है ना, बिल्कुल उसी तरह का। आप देख सकते हो ना। तो देख के ही खाने का मन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप भी इस तरह का एक बार बिहारी चिकन ज़रूर बना के खाइएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और देखकर आपको समझ में आ ही गया होगा तो कितना मस्त और टेस्टी यहाँ पे ये चिकन बनकर तैयार हो चुका है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आप भी इस तरह का चिकन ज़रूर बना के खाइएगा। फिर मिलेंगे ऐसी न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।